चिप्स पापड़ की इससे आसान रेसिपी तो हो ही नहीं सकती। पोहे के चिप्स पापड़ बनाने के लिए हमें एक कप मोटे वाले पोहे लेना है, जिससे हम पोहा बनाते हैं ये वही है। थिन वाला नहीं लेना है, थिक वाला लेना है। एक कॉटन के कपड़े पर डालकर इसे अच्छे से पोंछ लीजिए। पोहे को धोना नहीं है, इसलिए इस प्रोसेस को अवॉइड मत कीजिएगा। अच्छे से ये क्लीन हो जाएगा, एक्स्ट्रा जो डस्ट होंगी वो निकल जाएगी। क्लीन हो चुके पोहे ग्राइंडर में डाल देना है। कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक महीन होने तक ग्राइंड कर लेना है। रेसिपी अगर नई लग रही है, पसंद आ रही है, प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। जिस कप से आपने पोहा लिया था उसी कप से दो कप पानी ग्राइंडर में ही डाल दीजिए और फिर से इसे एक बार स्मूथ होने तक ग्राइंड कर लेना है। अगर आप कटोरी से बना रहे हैं तो उसी कटोरी से सारे मेजरमेंट ले सकते हैं। मेरा ये कप 250 ml का है। पोहे और पानी का बैटर कितना स्मूथ और चिकना रेडी हो गया है, बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। अब एक मोटे तले वाले पैन में दो कप पानी डालिए और रेडी किया हुआ बैटर भी डाल दीजिए। पानी नॉर्मल टेम्परेचर का है, अभी हमने इसे गर्म नहीं किया है। ग्राइंडर में जितना भी पोहे का बैटर लगा हुआ है उसे इस तरह से निकाल लीजिए। इस पानी को भी इसमें ही मिला देना है। अब एक चम्मच से बहुत अच्छे से स्मूथ होने तक हमें फेंट लेना है, लम्स नहीं रहने चाहिए। अगर आपके पास हैंड विस्कर है उससे कर लीजिए। एक कप पोहे के लिए पाँच कप पानी यूज़ करना है। अगर कटोरी से बना रहे हैं, एक कटोरी पोहा पाँच कटोरी पानी। वन फोर टी स्पून पापड़ खार या फिर बेकिंग सोडा डाल दीजिए। हाफ टी स्पून से भी कम नमक डाल देना है, क्योंकि सिर्फ एक कप पोहा है। गैस पर चढ़ा दीजिए, चलाते हुए एक बॉईल आने तक कुक कर लेना है। जब इसमें एक बॉईल आ जाए तब आपको इतना चलाने की ज़रूरत नहीं है। बैटर में उबाल आना शुरू हो गया है, ये कुक होने लगा है। अब सिर्फ हमें 10 मिनट तक और कुक करना है। पर अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं, कुकिंग टाइम थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। एक कप पोहे का है तो पहले का स्टार्टिंग वाला टाइम मीन्स टोटल 15 मिनट में ये कुक हो जाएगा। बैटर का कलर भी चेंज हो गया है, थिक भी हो गया है, इसका मतलब है ये कुक हो गया है। अच्छी क्वालिटी की पॉलीथीन को बिछा लीजिए, उसके ऊपर रख दीजिए इस तरह से चूड़ियाँ। चूड़ियाँ रखने से बिल्कुल ये चिप्स वाले साइज़ का बन जाएगा। अगर आप इसे पापड़ के साइज़ में बनाना चाहते हैं, बिना चूड़ियों के डायरेक्ट बैटर डाल सकते हैं, ये बड़े साइज़ का बन जाएगा। 10 से 12 चूड़ियों पर बनाइएगा। जैसे ही आप पूरी चूड़ियों पर डालेंगे, पहला वाला अपने आप सेट हो चुका होगा। चूड़ियों को निकालते जाइए और बैटर डालते जाइए। दो दिन की अच्छी धूप में सुखा लेना है।
दो दिन की धूप में सूख कर ये रेडी है। चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। सूखे हुए पापड़ को आप एयर टाइट कंटेनर में एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए, फ्लेम को मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम पे एक एक दो दो पापड़ डालते जाइए, फ्राई करके निकाल लीजिए। चार पाँच सेकंड में ये फ्राई हो जाते हैं। आप लोग ये रेसिपी किस सिटी से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझे ये जानना बहुत अच्छा लगता है। इस तरह के पोहा चिप्स बनाइए, खुद भी खाइए, फैमिली को खिलाइए, एंजॉय कीजिए।
मुंह में डालते से घुल जा रहा है।
Bye bye.